Hello friends, welcome to Tech Talk with Lalitesh YouTube channel and you are with Lalitesh. So आज हम बात करेंगे Mitsubishi में लिमिट ब्लॉक कैसे यूज करते हैं, यानी LIMIT COMPARE कैसे यूज करते हैं। सो, uh, मेरे चैनल को फॉलो करते रहें एंड वीडियोज को Like जरूर करें एंड शेयर करें। तो देखिए, प्रीवियस वीडियोज में मैंने आपको बताया था equal compare, less than, not equal and greater than कैसे यूज करते हैं उसके बारे में, लेकिन यहाँ पर लिमिट कैसे यूज करेंगे उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना है, आपको एक प्रोजेक्ट लेना है, उसमें एक इनपुट लिया है एंड यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है काउंटर का। काउंटर में C zero and K ten feed किया, जिससे टेन पल्सेस पर इसी को रिसेट करा दिया। अब देखिए, एक चीज बताता हूँ मैं, यहाँ पर जो LIMIT COMPARE होता है, लिमिट में अगर किसी आउटपुट को ऑन करना है ना, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि greater than less than instruction जो कंपेयर होते हैं उनको सीरीज में कनेक्ट करना होता है, यानी दोनों को आप क्या करेंगे, सीरीज में लगाएंगे। जैसे बहुत क्लियर है कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर मुझे लेस देन लगाना है तो मैंने क्या किया था, ये लेस देन का सिंबल है और उसमें मैंने क्या किया था, देन मैंने फिक्स किया कि अगर मुझे छः से कम या आठ से कम या सात से कम पर आउटपुट ऑन करना है तो के सेवन एंड सी जीरो। इसका मतलब क्या हो गया कि जो लेस देन इंस्ट्रक्शन है वो मैंने यहाँ पर पुट किया, ठीक है। देन लिमिट के लिए, लिमिट के लिए क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि मेरा आउटपुट ऑन रहे चार से ज्यादा और सात से कम, यानी चार से सात तक। तो सात से कम पे यानी लेस देन मैंने लगाया, यानी सात से कम पे हाई करना है, और जो चार से ज्यादा करना है वो भी मैं यहाँ से लगा देता हूँ सिंबल, ये मेरा ग्रेटर देन है, के फोर कर दिया, देन सी जीरो। अब क्या हो गया, चार से ज्यादा पर ये इंस्ट्रक्शन काम करेगा, सात से कम तक ये करेगा। तो दोनों को अगर मैं सीरीज में लगा दूंगा तो ये मेरा क्या बन जाएगा, लिमिट बन जाएगा, यानी ये LIMIT COMPARE बन जाएगा। तो देखिए ये क्या है, मेरा लेस देन है और ये क्या है, ग्रेटर देन। दोनों इंस्ट्रक्शन मैंने क्या किए, सीरीज में कनेक्ट कर दिए। इसी तरीके से हम MITSUBISHI PLC में LIMIT COMPARE लगाते हैं। तो एक बार मैं देख लेता हूं कि चार से शुरू होगा आउटपुट ऑन होना और सात तक ऑन रहेगा, यानी चार से ज्यादा और सात से कम, यानी कह सकते हैं क्योंकि पाँच छः यानी दो वैल्यू पर ही आएगा क्योंकि ये लेस देन है, इक्वल नहीं है साथ में। तो यहाँ से मैं सिमुलेशन ऑन कर रहा हूँ। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ से ऑनलाइन में जाके राइट टू PLC करूँगा और इसको ट्रांसफर कर करके एक बार चेक करेंगे कि किस तरीके से ये परफॉर्म कर रहा है। देन उसके बाद हम यहाँ से मॉनिटर मोड, तो देखिए अभी मेरा आउटपुट ऑन नहीं है, मैं डीबग में जाके मॉडिफाई वैल्यू करता हूँ। तो जब मैं फर्स्ट पल्स फीड करूँगा तो देखिए एक काउंट किया, सेकंड करेंगे, सेकंड, अभी भी आउटपुट ऑन नहीं हुआ, थर्ड पर भी नहीं है, फोर्थ पर भी नहीं है, क्योंकि जो मेरा ग्रेटर देन है ना वो के फोर है, तो चार से ज्यादा पर ही आउटपुट आएगा। यानी मेरा जो लिमिट बनाया है मैंने वो क्या बनाया कि पांच और छह फाइव एंड सिक्स नंबर की पल्स पे ही आउटपुट आएगा, सेवन पे नहीं आएगा क्योंकि हायर लिमिट मैंने सेवन दिया है। तो जैसे ही आगे जाऊंगा देखिए चार से ज्यादा यानी पांच पर मेरा आउटपुट आ रहा है, लेस देन ऑलरेडी ऑन है तो पांच से मेरा आउटपुट ऑन हुआ, सिक्स पर भी ऑन है, सेवन पे जाऊंगा बंद हो जाएगा। यानी ऊपर वाला अगर मैं यहाँ पर बताऊं इंस्ट्रक्शन, तो मैंने क्या किया है कि ग्रेटर देन चार किया है और लेस देन सेवन, तो सेवन से कम यानी छह तक आउटपुट ऑन रहेगा और चार से ज्यादा से शुरू हो गया यानी पांच और सिक्स पल्स पे ही आउटपुट आएगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरा आउटपुट चार से ही शुरू हो और सात तक रहे तो क्या करना है कि इसके साथ इक्वल इंस्ट्रक्शन भी सेट करना है, यानी इक्वल कंपेयर इक्वल सिंबल लगा देना। देखिए अभी रिसेट हो जाएगा, फिर से चला के दिखाता हूँ। तो दो पल्स पे भी नहीं आ रहा है, थर्ड से भी नहीं आ रहा है, फोर्थ से भी नहीं आ रहा है। जैसे पांचवी पल्स देंगे आना चालू होगा, सिक्स पर भी आएगा, सेवन से आउटपुट आना बंद हो जाएगा। सो ये मैंने एक लिमिट सेट की जो कि पांच और छह पे ही आउटपुट आएगा। मैं ऑफलाइन जा रहा हूँ, यहाँ से इसको बंद कर देता हूँ यानी राइट मोड। अगर आप चाहते हैं चार से शुरू हो जाए सात तक रहे, तो डियर फ्रेंड्स ऊपर जो एक्सप्रेशन है एज इट इज आपको करना है यहाँ पर, यानी ये great less than equal then K seven space C zero enter, and यहाँ पर ग्रेटर देन लगाना है आपको, यानी मैं यहाँ पर ग्रेटर देन का सिंबल लगा देता हूँ, यानी equal then K four C zero. इसका मतलब क्या हो गया, अब जो मेरा आउटपुट आएगा वो चार से ही शुरू हो जाएगा और सात तक रहेगा। तो देखिए कंपाइल करके आप ऑनलाइन में जाएंगे, राइट टू PLC करेंगे, इसको ट्रांसफर कर देंगे, PLC में चला जाएगा प्रोग्राम। उसके बाद मैं यहाँ से यस एंड क्लोज एंड उसके बाद मॉनिटर मोड। तो देखिए अभी क्या होगा, दोनों कंपेयर एक जैसे ही हैं, बस फर्क इतना है कि एक जो है पांच और छह पे आउटपुट ऑन करेगा और दूसरा वाला चार से ही शुरू हो जाएगा, चार पांच छह सात चारों पल्स पे करेगा। देखिए फर्स्ट पल्स नहीं आया, सेकेंड, थर्ड एंड now fourth. देखिए नीचे वाला जो कंपेयर है जिसमें इक्वल भी साथ में ले रखा है वो चार से ही आउटपुट आना चालू हो गया, और ऊपर वाला कब करेगा, पांच से, यानी पांच और छह पे भी आ रहा है और ऊपर वाला बंद कर देगा सात पे बंद, और ये सात पर भी आ रहा है एंड नाउ आठ पे ये भी बंद कर देगा। तो अगर इक्वल सिंबल साथ में लगाते हैं तो क्या होगा, उस वैल्यू से ही हमारा ऑपरेशन चालू हो जाएगा। जैसे फोर्थ पल्स से लो लिमिट फोर्थ है चालू हो गया, फिफ्थ पर आ रहा है, सिक्स पर भी आ रहा है एंड सेवन पे देखेंगे नीचे वाला कंपेयर दे रहा है, ऊपर वाला नहीं दे रहा है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, MITSUBISHI PLC में लिमिट ब्लॉक लिमिट कंपेयर का यूज करके हम किसी लिमिट में आउटपुट क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। सो होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। ये वाला लो लिमिट होता है और ये वाला हाई लिमिट होता है। तो आप इस वीडियो को लाइक करें, देखकर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब एवं शेयर जरूर करें। सो, अ, अगर कोई भी आपको इशू है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मेरे को मेल भी कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल पर Mail Id दिया हुआ है एंड लगातार मुझे फॉलो करते रहें एंड इसी तरह के वीडियोस के लिए लगातार चैनल को सब्सक्राइब करें। So thanks for watching my videos, thank you.